हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू इंजिनियर ओटोल्ड आज हम बात करेंगे मारुती सुजुकी इको के प्राइस फीचर्स और इंजिन स्पेसिफिकेशन्स के बारे में मारुती सुजुकी ने इको का एक नया अपडेटेड मॉडल लाँच कर दिया है इको को कमपनी ने 30 वेलियंट में लॉंच किया है इसमें से 7 सीटर कारगो 5 सीटर तूर के साथ एमूलेंस वेलियंट को भी जोड़ा गया है कमपनी इन सभी वेलियंट के साथ CNG किट का भी ऑप्सन दे रही है मारूती सुजुकी इको का एक सोरूम प्राइज 5.10 लाग रुपे रखा गया है इम को वेश्ट ना करते हुए तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं मारूती सुजुकी इको के फीचर्स की बात करें तो मारूती इको के इंजन को अपडेट करने के साथ ही कमपनी ने इसके फीचर्स को भी अपडेट किया है साथ ही इसमें न्यू फीचर्स को एड़ किया गया है इसमें नया steering wheel, cabin air filter, AC vents, नया digital instrument cluster, PC rotary control जैसे features दिये गए हैं मारुती Suzuki Eco के safety features की बात करें तो कमपनी ने इसके safety features को update करते हुए इसमें engine, mobilizer, hazard switch, front seat पर two airbags, doors पर child safety lock, PD के साथ anti-lock braking system, reverse parking sensor जैसे safety features दिये गए हैं अगर इसके engine और power की बात करें तो, 2022 मारुती Suzuki Eco में company ने 1.2 liter dual jet petrol engine दिया है ये engine, 50.70 PS की power, साथ साथ 104 nm का peak power generate करता है इस engine kit पर इस engine की power decrease होकर 71.65 PS साथ ही इसका peak torque 95 nm का रह जाता है इस engine के साथ ही इसमें 5-speed manual transmission का भी option मिलता है मारुती Suzuki दावा करती है कि ये new eco 2023 petrol engine पर 20.20 km per liter का mileage देती है वहीं मारुती Suzuki Eco new model की mileage को लेकर मारुती Suzuki दावा करती है कि ये new model 2023 petrol engine पर 20.20 km per liter का mileage देती है वहीं CNG kit और इसकी mileage बढ़कर 27.05 km per kg kit रह जाती है